Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanta. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं phylum Porifera general characters and classification. संघ पोरीफेरा के सामान्य लक्षण और इसके वर्गीकरण के बारे में बात करेंगे। फाइलम पोरीफेरा किंगडम एनिमेलिया में रखा गया है। आर एच व्हिटेकर द्वारा पांच किंगडम बताए गए थे, उनमें से एनिमेलिया एक किंगडम है और इन एनिमेलिया में जितने भी एनिमल्स हैं उन सभी को सम्मिलित किया गया है। किंगडम एनिमेलिया को आगे क्लासीफाई करके सब किंगडम में डिवाइड किया गया और इसमें सब किंगडम प्रोटोजोआ बनाया गया जो कि यूनिसेलुलर थे, और मेटाजोआ बनाया गया जो कि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे, यानी जिसमें बहुत सारी कोशिकाएं पाई जाती हैं। अब मल्टीसेलुलर को फिर आगे डिवाइड किया गया है, दो भागों में इसको डिवाइड कर दिया गया। एक भाग था इसमें पैराजोआ और दूसरा जो भाग था यू मेटाजोआ। यू यानी ट्रू और मेटाजोआ यानी वास्तविक जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे। यानी वास्तविक क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें मल्टीपल सेल आपस में मिलकर टिश्यू का निर्माण कर रही है। यानी यू मेटाजोआ में उन ऑर्गेनिज्म को, उन जीवों को शामिल किया गया है जिनमें टिश्यू ग्रेड का ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, जबकि पैराजोआ में उन एनिमल्स को शामिल किया गया है जिनमें सेलुलर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, सिर्फ कोशिकीय स्तर का उनमें संगठन पाया जाता है। इसमें जो पैराजोआ है उसको आगे डिवाइड किया गया है सिर्फ एक ही फाइलम में, और वो फाइलम है फाइलम पोरीफेरा। यानी पोरीफेरा के जो एनिमल्स हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं, उनमें सेलुलर ग्रेड का ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। यहाँ पिक्चर में आपको कुछ पोरीफेरेंस दिखाए गए हैं जो कि कॉलोनियल फॉर्म में पाए जाते हैं, यानी ये संख्या में बहुत सारे हैं। जैसे एक पोरीफेरन यहाँ पर है, दूसरा पोरीफेरेंस ये है, तीसरा ये है, तो इस प्रकार से ये कॉलोनियल फॉर्म में पाए जाते हैं, समूह के रूप में पाए जाते हैं। आपको दिखने में ये प्लांट के समान दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये एनिमल्स हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं। फाइलम पोरीफेरा का इंट्रोडक्शन की किसके बारे में क्या-क्या है। फाइलम पोरीफेरा में जो वर्ड है पोरीफेरा, वो दो वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है, जो कि इसको ब्रेक करें यानी लेटिन वर्ड पोरोस एंड दूसरा जो लेटिन वर्ड है फेरे। इनका मतलब पोरोस का मतलब हो गया पोर्स से यानी छिद्र से, और फेरेज का मतलब बियरर्स यानी जो धारण करते हैं। यानी पोरीफेरा का मतलब क्या हुआ? Pore bearer, pore bearing animals और पोरस बॉडी, यानी इनका शरीर पर छिद्र पाए जाते हैं, ये छिद्र वाले एनिमल्स होते हैं, या सामान्य रूप से इनका जो शरीर होता है उसमें बहुत सारे छिद्र पाए जाते हैं, इसलिए इनको पोरीफेरा नाम दिया गया है। Porifera name was given by Robert Grant. Robert Grant द्वारा पोरीफेरा नाम दिया गया है।
Poriferans are spongy appearance, दिखने में ये स्पॉन्जी टाइप के होते हैं, सो कॉल्ड स्पंजेस, तो इनको स्पंजेस कहा जाता है। यानी पोरीफेरा या स्पंज कहना समान रूप से एक ही एक ही ऑर्गेनिज्म के बारे में हम बात करते हैं, यानी हम पोरीफेरा को सामान्य रूप से हम स्पंज भी कह देते हैं। तो study of sponges is called spongiology. Spongio and logy का मतलब होता है स्टडी, स्पंजियोज मतलब स्पंज, स्पंज की स्टडी स्पॉन्जियोलॉजी कहलाता है और पोरीफेरा की स्टडी पैराजूलॉजी कहलाता है। ये आप टर्म दोनों का ध्यान रखेंगे। यहाँ जो पोरीफेरन्स एनिमल्स हैं, these animals are multicellular, यानी ये बहुकोशिकीय जीव होते हैं। इनमें जो कोशिकाएं होती है आपस में मिलकर टिश्यू का निर्माण नहीं करती हैं, सिर्फ बहुत सारी सेल पाई जा रही है लेकिन टिश्यू नहीं पाया जा रहा है। ये आप बात ध्यान रखेंगे, ये महत्वपूर्ण बात है। पूरे एनिमल किंगडम में मल्टी सेलुलर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं सिर्फ पोरीफेरेंस होते हैं, और जितने भी इससे आगे जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे सिलेंट्रेट, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीज, एनालिड्स, ये सभी टिश्यू लेवल के ऑर्गेनाइजेशन रखते हैं। And belong to kingdom Animalia, और जितने भी ये एनिमल्स हैं किंगडम एनिमेलिया से बिलोंग करते हैं। यह एक प्रिमिटिव फाइलम है, आदिम प्रकार का फाइलम है। कैसे हो गया? क्योंकि यहाँ पर तो टिश्यू पाया ही नहीं जा रहा और टिश्यू का पाया जाना एडवांस करेक्टर को बताता है। Origin of Porifera from unicellular choanoflagellates, यानी पोरीफेरा का जो उद्भव हुआ है वो एक यूनिसेलुलर कोइनोफ्लैजिलेट से हुआ है, और कोइनोफ्लैजिलेट्स वास्तव में किंगडम प्रोटिस्टा के अंतर्गत शामिल जीवों का समूह होता है। They are initially regarded as plant. In animals को यानी पोरीफेरेंस को शुरू शुरू में प्लांट समझा गया, पौधा समझा गया। क्यों? ड्यू टू देयर अपीयरेंस, क्योंकि इनके दिखने में और इनके सेसाइल प्रकृति। सेसाइल क्या होता है? स्थानबद्ध होना, एक ही जगह पर रुके हुए रहना। तो पोरीफेरेंस के जो जीव होते हैं वो पौधों के समान दिखते हैं और एक ही जगह स्थिर अवस्था में पाए जाते हैं और समुद्र की तली पर ये दिखाई पड़ते हैं। सो ये ऐसा लगा कि ये पौधे होंगे, but later they were known as animals, लेकिन बाद में ये पता चला कि वो एनिमल्स है अकॉर्डिंग टू लाइफ साइकिल, उनके जीवन चक्र में और उनकी फीडिंग हैबिटाट के आधार पर बाद में पता चला कि ये तो एनिमल्स हैं। और उसके बाद में तो धीरे धीरे इन पे खोज खोज हुई और पता चला कि इनमें वास्तव में ये तो पूरी तरह से ही एनिमल्स हैं जो कि प्लांट्स के समान दिखाई देते हैं। लेकिन ये प्लांट नहीं है, एनिमल्स हैं। इसको प्रतिपादित किया था एक वैज्ञानिक थे एलियास।
एलियास एलियास एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये प्रतिपादित किया कि ये एनिमल्स होते हैं। अब हम बात करते हैं पोरीफेरा के सामान्य करैक्टर्स के बारे में। आपको यहाँ पर जो पोरीफेरेंस है उसमें पोर्स बहुत सारे दिखाई दे रहे हैं। सामान्य करैक्टर हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर ऑफ स्पीसीज़, यानी पोरीफेरेंस में कितनी स्पीसीज़ पाई जाती हैं उसके बारे में। This phylum include around 8838 species. ये 2019 का अपडेट डाटा है जो आप ध्यान में रखेंगे। 8838 स्पीसीज़ पोरीफेरेंस की रिपोर्टेड की गई है। हैबिटाट की बात करें यानी इनके आवास की बात करें तो ऑल एनिमल्स आर एक्वेटिक, ये जितने भी एनिमल्स हैं वो जलीय आवास में पाए जाते हैं। Most of species are marine animals, इनके अधिकांश जो स्पीसीज होती है वो मैराइन होती है यानी समुद्री पानी में पाई जाती है। Some species are live in the fresh water, और कुछ स्पीसीज ही ऐसी होती है जो कि स्वच्छ जल में पाई जाती है। यानी ये इंपॉर्टेंट बात है कि पोरीफेरेंस के सभी सदस्य अगर आपको मिलने हैं तो वो एक्वेटिक हैबिटाट में ही मिलेंगे, लेकिन इनमें भी अधिकांश मैराइन हैबिटाट में पाए जाते हैं, समुद्री पानी में आपको देखने को मिलते हैं। हैबिट की बात करें तो ये सॉलिटरी यानी एकल रूप में भी दिखाई दे सकते हैं या कॉलोनियल रूप में भी पाए जाते हैं। कॉलोनी का मतलब हो गया कि ये साथ साथ कई ऑर्गेनिज्म आपस में पास पास पाए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको कॉलोनी के रूप में दिखाई पड़ रहे हैं। जैसे ये इतने सारे पाँच छः इतने सारे ऑर्गेनिज्म पास पास में पाए जाते हैं। तो इस प्रकार के लाइफ को हम कॉलोनियल लाइफ कहते हैं, समूह बनाकर जो रहते हैं। लोकोमोशन, तो पोरीफेरेंस के जितने भी एनिमल्स हैं वो एक ही जगह पर चिपके हुए पाए जाते हैं। So all adults are sessile, जितने भी एडल्ट्स हैं इनके वयस्क जो जीव हैं वो सेसाइल होते हैं, एक ही जगह पर स्थिर अवस्था में पाए जाते हैं या हम कहें सेडेंट्री होते हैं। They are attach to the substratum, वो किसी सबस्ट्रेटम, क्योंकि ये समुद्री पानी में पाए जा रहे हैं या फ्रेश वाटर में पाए जा रहे हैं तो पानी की जो तली होगी, जो पैंदा होगा, वहाँ पर ये चिपके हुए पाए जाएंगे। एंड डू नॉट मूव, और गति नहीं करते हैं। बट लार्वा फ्री लिविंग, लेकिन इनका जो लार्वा होता है वो फ्री लिविंग होता है, वो आराम से एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। लेकिन लार्वा जैसे ही आगे डेवलपमेंट होता है वो किसी जगह पर जाकर चिपक जाता है और धीरे-धीरे वो, वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है।
बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, शारीरिक संगठन की बात करें, they have cellular grade of organisation, इनमें कोशिकीय स्तर का संगठन पाया जाता है, टिश्यू इनमें नहीं पाए जाते हैं, टिश्यू एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट करेक्टर में देखते हैं बॉडी शेप, यानी ये कैसे दिखाई देते हैं। ये बिल्कुल सरल प्रकार के होते हैं, क्योंकि ऊतक तो नहीं पाए जा रहे हैं, टिश्यू तो पाए ही नहीं जा रहे, तो सरल प्रकार के होते हैं, इर्रेगुलर आकार के होते हैं, कुछ कप शेप के भी आपको देखने को मिल देंगे, सिलेंड्रिकल हो सकते हैं, वेज शेप के, गुलदस्ते के आकार के हो सकते हैं, गोलाकार भी हो सकते हैं, यानी ये कई आकार के पाए जाते हैं। सिमेट्री की बात करें तो इन मोस्ट एनिमल्स एसिमेट्रिकल, यानी अधिकांश जीवों में सिमेट्री नहीं पाई जाती है। सिमेट्री क्या होती है? किसी एक प्लेन के द्वारा, कोई भी प्लेन हो सकता है, वो अलग-अलग प्रकार की हो सकती है। आप प्रीवियस वीडियो में देख सकते हैं कि सिमेट्री कितने प्रकार की होती है, किस डेफिनेशन क्या होती है। लेकिन जो किसी भी एक प्लेन के थ्रू हम बॉडी को अगर दो बराबर भागों में बांट दें तो वो सिमेट्री कहलाती है। अब वो सिमेट्री कई प्रकार की हो सकती है। यहाँ इनको हम दो बराबर भागों में नहीं बांट सकते क्योंकि बॉडी अलग प्रकार की होती है, इरेगुलर शेप की होती है। लेकिन सम हैव रेडियल सिमेट्री, लेकिन कुछ में रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, अरीय सम्मति पाई जाती है। Body contains two types pore, इनके शरीर पर दो प्रकार के छिद्र पाए जाते हैं। दो छिद्र नहीं पाए जाते हैं, दो प्रकार के छिद्र पाए जाते हैं। एक प्रकार को हम कहते हैं ओस्टिया और दूसरे प्रकार के छिद्रों को हम कहते हैं ओस्कुलम। सबसे पहले हम बात करते हैं ओस्टिया। ओस्टिया को समझें उससे पहले ही आप इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, उसमें आपको ये ब्लैक ब्लैक जो डॉट जो दिखाई दे रहे हैं, जिसको यहाँ पर नामांकित किया गया है ओस्टियम, ये छिद्र पाए जा रहे हैं, यानी इनकी बॉडी पे छेद पाए जा रहे हैं। दूसरी जो पिक्चर है उसके थ्रू आप देख सकते हैं कि बाहर की तरफ यहाँ कुछ खाली जगह आपको दिखाई दे रही है, यानी इनके शरीर पर कुछ पोर्स पाए जाते हैं, छिद्र पाए जाते हैं। तभी तो हमने इस फाइलम को नाम दिया Porifera, porous body. So ostia ये स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं, न्यूमेरियस बहुत सारे होते हैं, and water enter through it, और जो पानी होता है इनके, इनसे होते हुए बॉडी में प्रवेश करता है, शरीर में प्रवेश करता है। पोर का दूसरा जो प्रकार है वो है ओस्कुलम। ये ओस्कुलम जो होते हैं वो लार्ज प्रकार का छिद्र होता है, बड़ा छिद्र होता है, एंड जनरली सिंगल, और सामान्यतया एक ही होता है, and from water and outside the body. ये है बॉडी से यानी इनके शरीर से पानी को बाहर करने का काम करता है। डायग्राम से आप समझ सकते हैं, जैसे कि ओस्टिया छोटे छोटे छिद्र हो गए और बहुत सारे हो गए, बॉडी के बाहर की तरफ आपको दिखाई दे रहे हैं। ओस्टिया मल्टीपल ओस्टियम के लिए यूज़ किया जाता है। सिंगल छिद्र को हम ओस्टियम कहते हैं और बहुत सारे जब छिद्र होते हैं तो उनको ओस्टिया कहते हैं। इनसे वाटर अंदर प्रवेश करता है। बीच में एक कैविटी होती है, एक खाली जगह होती है, उसको हम कहते हैं स्पंजोसील। इस स्पंजोसील से होते हुए बाहर की तरफ एक छिद्र पाया जाता है, ओस्कुलम। अगर हम प्लूरल की बात करें तो जिसको हम कहते हैं ओस्कुला। यहाँ पर सिर्फ एक ही छिद्र पाया जा रहा है तो हम इसको कहते हैं ओस्कुलम। तो ओस्कुलम के थ्रू होते हुए इनसे जो वाटर जो ओस्टिया से अंदर आया था वो बाहर कर दिया जाता है। सो, ये ओस्टिया और जो ओस्कुलम है ये यहाँ पर माउथ और एनस के समान काम कर रहे हैं। एक में पानी प्रवेश कर रहा है और दूसरे से बाहर, बॉडी से बाहर किया जा रहा है। नेक्स्ट करेक्टर समझते हैं बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में, यानी इनकी शारीरिक संरचना के बारे में। बॉडी इनकी डिप्लोब्लास्टिक होती है, यानी द्विस्तरीय होती है। द्विस्तर यानी इसमें दो स्तर पाए जाते हैं। एक स्तर को हम कहते हैं एक्टोडर्मल से जो ओरिजिनेट होता है और दूसरा जो ओरिजिनेट होता है वो एंडोडर्मल से ओरिजिनेट होता है। जो एक्टोडर्मल से जो ओरिजिनेट होता है वो कहलाता है पिनेकोडर्म, ये कहलाता है पिनेकोडर्म। और ये चूंकि आउटसाइड में प्रेजेंट होता है तो हम इसको आउटर पिनेकोडर्म के नाम से याद रखेंगे। आउटर जो पिनेकोडर्म है form by flattened pinacocyte cells, ये है जो पिनेकोडर्म है ये पिनेकोसाइट सेल से मिलकर बना हुआ होता है। जबकि इनर कोइनोडर्म, इनर का जो भाग होता है वो कोइनोडर्म कहलाता है और ये कोइनोसाइट सेल से मिलकर बना हुआ होता है। यह ओरिजिन में एंडोडर्मल होता है। जो कोइनोडर्म है वो कोइनोसाइट से तो मिलकर बना होता है, लेकिन कोइनोसाइट सेल्स जो होती है वो फ्लैजिलेट सेल्स होती है, यानी इन सेल्स के पास में फ्लैजिला पाया जाता है। सो, इन सेल्स को एक और नाम दिया गया है कोलर सेल। फ्लैजिलेट सेल्स का पाया जाना यानी कोइनोसाइट सेल्स का पाया जाना पोरीफेरेंस की विशेषता होती है, यानी ये सिर्फ सेल्स पोरीफेरा में ही हमें देखने को मिलती है। डायग्राम से इन दोनों लेयर को हम समझने का प्रयास करते हैं। ये एक कोई पोरीफेरेंस एनिमल्स का एक एग्जाम्पल आपको दिखाई दे रहा है। पिक्चर में आप देख पा रहे हैं सबसे बाहर की तरफ जो स्तर जो पाया जाता है उसको हम पिनेकोडर्म कहते हैं, जो बाहरी रूप से पाया जा रहा है। इस पिनेकोडर्म पर बहुत सारे छिद्र पाए जाते हैं, जैसे कि आपको ये छिद्र, एक और छिद्र, ये छिद्र आपको दिखाई पड़ रहे हैं। तो यहाँ पर साइड व्यू से आप देख सकते हैं ये छिद्र हैं, ये भी छिद्र हैं, ये ओस्टिया है। तो इस जहाँ से छिद्र बन रहे हैं आपको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक सेल की लाइनिंग है, एक सेल की लाइनिंग है। इस सेल की लाइनिंग को हम कहते हैं पिनेकोडर्म, और ये पिनेकोडर्म वास्तव में ये जो एक एक जो सेल हैं उनको हम कहते हैं पिनेकोसाइट्स, और इससे पिनेकोसाइट सेल से पिनेकोडर्म का निर्माण हो रहा है। ऐसे ही जब हम आंतरिक स्तर पर देखते हैं, अंदर की तरफ देखते हैं, तो आपको इस तरह की सेल्स दिखाई पड़ रही है, ये इस तरह की सेल्स दिखाई पड़ रही है। तो ये सेल्स जो हैं वो जूम करके आप यहाँ से देख सकते हैं, ये जो सेल है यही वो सेल है, और ये जो सेल है ये कहलाती है कोइनोसाइट। कोइनोसाइट सेल के पास में एक फ्लैजिलम होता है और ये फ्लैजिलम पानी को धकेलने का काम करता है, यहाँ से धकेल कर ये बाहर करने का काम करता है। आप मेम्ब्रेन अंदर वाली लेयर को जब देखेंगे ध्यान से तो पूरी जो लेयर है ये, ये जब ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कोइनोडर्म का निर्माण कर रही है। ये कोइनोडर्म है और बाहर की जो लेयर है वो है पिनेकोडर्म। अब इनके बीच में एक और लेयर पाई जाती है, उसके बारे में हम समझेंगे हम। तो सबसे पहले हम कोइनोडर्म को देख लेते हैं। तो कोइनोडर्म कोइनोसाइट से मिलकर बनी हुई है, ये हम जान चुके हैं। लेकिन choanocyte cells are discovered by H J Clark. H J Clark द्वारा इन सेल को डिस्कवर किया था। इन बिटवीन टू लेयर्स, इन दो लेयर के बीच में a non cellular jelly like layer called mesohyl, एक जेली लाइक मीजोहाइल लेयर पाई जाती है जो कि made up of an extra cellular matrix, जो कि एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स से बनी हुई होती है। कोलाजन लाइक जेल, जिसमें कोलाजन लाइक जेली होता है, एंड डिफरेंट अमीबोसाइट सेल्स पाई जाती हैं। इसमें अमीबोसाइट सेल्स अलग-अलग प्रकार की पाई जाती हैं, यानी इसमें कुछ जेल पाया जा रहा है और अमीबोसाइट सेल्स पाई जा रही है। लेकिन यहाँ पर सेल्स पाई जा रही है, इसका मतलब ये थोड़ी है, आप ये समझ में आ रहा होगा कि ये तो सेलुलर हो गया, लेकिन वास्तव में ये नॉन सेलुलर हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ बीच वाले जो भाग में जो सेल्स आ रही है, मीजोहाइल में जो सेल्स आ रही है, वो या तो आंतरिक भाग से आ रही है, यानी या तो वो कोइनोडर्म से आ रही है, या वो बाहरी भाग पिनेकोडर्म से आ रही है। वहाँ पर खुद की कोई सेल्स नहीं है। चूँकि हम ये भी जान चुके हैं कि जो पोरीफेरेंस होते हैं वो डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, तो वहाँ पर मीजोडर्म नहीं पाई जाती है। तो वहाँ मीजोडर्म की जैसे कोई ओरिजिनेट होने वाली कोई सेल ही नहीं है, क्योंकि मीजोडर्म ही नहीं पाई जाती है। तो यहाँ पर मीजोहाइल पाया जाता है। Sponges body contains a large body cavity, जिसको कहते हैं स्पंजोसील और पैरागैस्ट्रिक कैविटी। बीच में जो आपको ये भाग दिखाई दे रहा है इसको हम कहते हैं स्पंजोसील या हम कह देते हैं पैरागैस्ट्रिक कैविटी।
समझते हैं इनके बीच में जो सेल्स पाई जा रही है उनके बारे में। A jelly like middle layer is called mesohyl, जिसको हम मीजोहाइल कह रहे थे। इसको पहले प्रीवियसली इसको मीजेनकाइम के नाम से जाना जाता था। ये अलग अलग प्रकार की अमीबोसाइट सेल्स मिलकर बना हुआ है, जिसमें सबसे पहले आर्कियोसाइट्स। आर्कियोसाइट सेल्स, ये सेल्स का जो नेचर होता है वो टोटीपोटेंट होता है। यानी टोटीपोटेंट का मतलब क्या होता है, ऐसी सेल जो किसी भी प्रकार की दूसरे किसी भी प्रकार की सेल का निर्माण कर सकती है, यानी वो इवन एक नया जीव का निर्माण भी कर सकती है, उस सेल को हम कहते हैं टोटीपोटेंट सेल। यहाँ पोरीफेरेंस में स्पेसिफिक विशेषता है कि आर्कियोसाइट पार पाई जा रही है, यानी आर्कियोसाइट टोटीपोटेंट नेचर की है और आर्कियोसाइट सेल्स का पाया जाना एकमात्र पोरीफेरेंस में ही हमें देखने को मिलता है। Scleroblast cells, formation of skeleton element, ये कंकाली जो एलिमेंट होते हैं उनका निर्माण करने में स्क्लेरोब्लास्ट सेल काम में आती है। कोलेनोब्लास्ट कनेक्ट टू सेल्स, ये सेल्स को आपस में जोड़ने का काम कर रही है। Trophocytes, distribution of nutrients, trophocytes जो सेल्स होती है वो न्यूट्रिशन पोषण को वितरित करने का काम करती है। थीजोसाइट्स, ये फूड स्टोरेज करने का काम करती है। Chromocytes provide colour to sponges, sponge जो होते हैं उनको कलर प्रदान करने में सहायता करती है क्रोमोसाइट सेल्स। एंड मायोसाइट्स, ये कॉन्ट्रैक्टाइल सेल होती है, वास्तव में मसल सेल नहीं होती है, क्योंकि हम आप जानते हैं कि मसल सेल का तो ओरिजिन मीजोडर्म से होता है, लेकिन चूंकि इन सेल्स में कुछ कॉन्ट्रैक्शन नेचर होता है सो इनको हम यहाँ पर मायोसाइट नाम दे रहे हैं। ये form a sphincter on surrounding the osculum, ये एक स्पिंक्टर का निर्माण कर रही है जो ओस्कुलम है, ये जो ओस्कुलम है यहाँ पर स्पिंक्टर का निर्माण करती है। ट्रू स्पिंक्टर नहीं है, सिर्फ कुछ कॉन्ट्रैक्शन होने से इसके जो ये छिद्र है इसके डायमीटर को कंट्रोल करने का काम करते हैं। यहाँ पर आप डायग्राम से ये ओस्टिया, ओस्टिया से वाटर अंदर प्रवेश करेगा, जितने भी ओस्टिया हैं उनसे वाटर प्रवेश करेगा और ओस्कुलम के थ्रू बाहर कर दिया जाता है। जो बीच में कैविटी है उसको हम स्पंजोसील कहते हैं। ये इसमें दो लेयर पाई जा रही, बाहरी लेयर ये है और ये आंतरिक लेयर है। इनके बीच में ये जो स्तर है उसमें ये सेल्स पाई जा रही है, जैसे कि स्क्लेरोब्लास्ट सेल्स होती है, अमीबोसाइट सेल्स होती है। अमीबोसाइट सेल कई प्रकार की हो सकती है, ऊसाइट हो सकती है, तो ये सेल्स इसमें पाई जा रही हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं बात करते हैं कैनाल सिस्टम की, जिसको हम वाटर कैनाल सिस्टम भी कहते हैं, जो कि विशेषता होती है पोरीफेरन में। Characteristics feature of Porifera is the presence of canal system. Canal system का पाया जाना पोरीफेरन्स की विशेषता होती है, सिर्फ और सिर्फ आपको पोरीफेरा में ही देखने को मिलेगा। वाटर वैस्कुलर सिस्टम आपको इकाइनोडर्मेट में मिलेगा।
Which is four type. जो कैनाल सिस्टम है यहाँ पर पोरीफेरा में जो पाया जा रहा है वो चार प्रकार का होता है, एस्कोन, साइकोन, ल्यूकोन और रेगोन, जो कि अलग-अलग एनिमल्स में अलग-अलग प्रकार का पाया जाता है। एस्कोन टाइप को हम एस्कोनोइड कह देते हैं, साइकोन को साइकोनोइड कह देते हैं और ल्यूकोन टाइप के कैनाल सिस्टम को हम ल्यूकोनोइड कैनाल सिस्टम कहते हैं। एस्कोन टाइप के जो कैनाल सिस्टम है वो उसमें जो जीवों का जो साइज़ होगा वो छोटा होता है, साइकोनोइड में थोड़ा बड़ा होता है एस्कोनोइड की तुलना में, और ल्यूकोनोइड जो कैनाल सिस्टम रख रहे हैं उन एनिमल्स का साइज़ सबसे बड़ा होगा। कैनाल सिस्टम यहाँ पर महत्वपूर्ण कार्य कर रहे हैं। तो कैनाल सिस्टम के कार्य के बारे में हेल्प इन एक्सक्रीशन, उत्सर्जन में ये मदद करते हैं। हेल्प इन रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन में ये मदद करते हैं यानी श्वसन में मदद करते हैं। हेल्प इन रिप्रोडक्शन, ये प्रजनन में भी मदद करते हैं। एंड हेल्प इन फीडिंग, और भोजन ग्रहण करने में भी ये मदद करते हैं। यानी कैनाल सिस्टम यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य कर रहा है। कैनाल सिस्टम के लिए मैं आपके सेपरेट वीडियो बना लेंगे। सो, अब हम बात करते हैं स्केलेटन सिस्टम की, यानी कंकालीय तंत्र के बारे में। टू डिफरेंट टाइप, ये दो अलग-अलग प्रकार का होता है। एक होता है फाइबर्स का और दूसरा जो होता है वो स्पाइक्यूल्स का होता है। Fibres form by spongin protein, fibres का जो निर्माण होता है वो स्पॉन्जिन प्रोटीन का द्वारा होता है। स्पॉन्जिन एक प्रोटीन पाई जाती है, उसके द्वारा फाइबर्स का निर्माण होता है। हम कई बार ये कह देते हैं कि स्पॉन्जिन फाइबर्स पाए जाते हैं, जैसे कि आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं ये स्पॉन्जिन फाइबर्स हैं। दूसरा जो टाइप है इसमें स्पाइक्यूल्स का। स्पाइक्यूल्स एक्चुअली निडल के समान होती है, सुई के समान होती है, आप यूँ कह सकते हैं। Sponges have four types spicules, ये चार प्रकार की होती है। मोनोएक्सोन जिसमें एक ही एक्सिस होती है, ट्राई एक्सोन जिसमें तीन एक्सिस होती है, टेट्रा एक्सोन जिसमें चार एक्सिस होती है, एंड पॉली एक्सोन जिसमें बहुत सारी एक्सिस होती है। जैसे कि ये मोनोएक्सोन, ये ट्राई एक्सोन, ये टेट्रा एक्सोन एंड पॉली एक्सोन को आप बहुत सारे एक्सोन लगा के बना सकते हैं, ये पॉली एक्सोन है। सो, इनमें से इम्पोर्टेंट जो है monoaxon spicule surround the osculum, osculum के चारों तरफ मोनोएक्सोन पाई जाती है। इसके अलावा जो जेम्यूल होता है उसमें में भी मोनोएक्सोन पाई जाती है। जेम्यूल क्या होता है इसको हम आगे समझने वाले हैं। Spicules are two types according to composition.
कंपोजिशन के आधार पर स्पाइक्यूल्स दो प्रकार की होती है, यानी स्पाइक्यूल्स किससे मिलकर बनी होती है इसके आधार पर हमने दो प्रकार में बांटा। एक होती है कैलकेरियस स्पाइक्यूल्स और दूसरा जो टाइप है वो siliceous spicules. Calcareous spicules made up of calcium carbonate. Calcareous spicules calcium carbonate से मिलकर बनी हुई होती है and siliceous spicules made up of silica, ये सिलिका की मिलकर बनी हुई होती है। स्क्लेरोब्लास्ट फॉर्म स्पाइक्यूल्स, स्पाइक्यूल्स का जो निर्माण होता है वो स्क्लेरोब्लास्ट सेल से होता है। ये है सिलिशियस स्पाइक्यूल्स और दूसरे टाइप में यहाँ पर आपको दिखाई गई है कैलकेरियस स्पाइक्यूल्स। नेक्स्ट हम बात करते हैं डाइजेशन की, यानी पाचन की बात करते हैं। पोरीफेरेंस के एनिमल्स मल्टीसेलुलर होते हैं, लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिक प्रकार का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो नहीं पाया जाता है, सरल प्रकार का डाइजेशन पाया जाता है। न्यूट्रिशन इनमें होलोजोइक होता है और फिल्टर फीडर होते हैं। फिल्टर फीडर का मतलब क्या हो गया कि जो छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म हैं सिर्फ उन्हीं को ये अंदर लेते हैं, बड़े ऑर्गेनिज्म को ये ग्रहण नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि ये पानी के साथ में अपना भोजन लेते हैं और पानी प्रवेश करता है ओस्टिया के थ्रू, और ओस्टिया की साइज़ फिक्स होती है और ओस्टिया के साइज, ओस्टिया के जो डायमीटर है वो जो चित्र हैं उनके अंदर जो आ सकते हैं उन्हीं को सिर्फ ये ग्रहण कर सकते हैं। सो ये फिल्टर फीडर हो जाते हैं। डाइजेशन इनमें इंट्रासेलुलर होता है, यानी अंतःकोशिकीय इनमें पाचन पाया जाता है। Choanocyte cell digest the food. Choanocytes जो सेल्स होती है वो भोजन के पाचन में मदद करती है। यहाँ पर जो इंट्रासेलुलर जो डाइजेशन पाया जा रहा है वो आप याद रखेंगे, क्योंकि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में आपको यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है कि सिर्फ इंट्रासेलुलर डाइजेशन पाया जाता है। Trophocyte cells help in distribution of food. Trophocyte cells जो होती है वो भोजन के वितरण में मदद करती है। Theciocyte cells a site for storage of food. Theciocyte cells भोजन को स्टोर करने का काम करती है। अब हम बात करते हैं respiratory system, excretory system and nervous system. Respiratory system, excretory system and nervous system तीनों ही सिस्टम इनमें नहीं पाए जाते हैं, लेकिन रेस्पिरेटरी सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम इनमें प्रोसेस तो होती है। तो रेस्पिरेशन कैसे होगा? रेस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? एक्सचेंज ऑफ गैसेस, जिसमें मोस्टली हम जो समझते हैं वो ऑक्सीजन और जो कार्बन डाइऑक्साइड है उनका आदान प्रदान होता है। Respiration by general body surface and by simple diffusion process, सामान्य विसरण विधि द्वारा और इनकी जो बॉडी की सरफेस होती है उनके द्वारा रेस्पिरेशन की प्रक्रिया होती है। और एक्स रेस्पिरेशन में चूँकि क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है, तो गैस तो एक सेल के आर पार भी जा सकती है, तो डिफ्यूजन आराम से हो जाता है। ऐसे ही एक्सक्रीशन, एक्सक्रीटरी ऑर्गन तो नहीं पाए जाते हैं, लेकिन एक्सक्रीशन की प्रक्रिया होती है by general body surface and simple diffusion process. ये सामान्य बॉडी की जो सतह होती है वहाँ से एक्सक्रीशन की प्रक्रिया हो जाती है और वो प्रक्रिया जो होती है वो सिंपल डिफ्यूजन, सरल विसरण विधि द्वारा होता है। ये अमोनोटेलिक होते हैं, यानी अमोनिया का सिक्रीशन करते हैं और अमोनिया पानी में घुलनशील होती है और ये आराम से पानी के साथ घुलती हुई बॉडी से बाहर कर दी जाती है ओस्कुलम के through. Regeneration power high due to the archaeocyte. Archaeocyte जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको पोरीफेरेंस में देखने को मिलती है, जो कि जिनकी वजह से ही इनमें पुनरुद्भवन यानी रीजनरेशन की जो कैपेसिटी है वो इन्हीं की वजह से इनमें पाई जाती है। अब हम समझते हैं रिप्रोडक्शन, प्रजनन के बारे में। चूँकि लोअर एनिमल हैं तो इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है। Asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction कैसे होता है? बाय बडिंग, मुकुलन द्वारा, फ्रेगमेंटेशन, विखंडन द्वारा एंड जेम्यूल। और जेम्यूल एक स्पेशल स्ट्रक्चर है जो कि प्रतिकूल परिस्थितियों में बनती है। बडिंग, जैसे कि आप डायग्राम में समझ सकते हैं, एक छोटी सी पहले बड निकलती है, थोड़ी ग्रोथ होती है और फिर मेन बॉडी से ये अलग होकर दूसरे पोरीफेरा का निर्माण करती है। फ्रेगमेंटेशन, एक ऑर्गेनिज्म का पोरीफेरेंस का अगर बॉडी फ्रेगमेंट हो जाए, टुकड़ों में बढ़ जाए, तो प्रत्येक टुकड़े से दूसरे स्पंज का निर्माण हो जाता है। और ऐसे ही जेम्यूल, जेम्यूल का निर्माण भी प्रतिकूल परिस्थिति में होता है। और ये आप डायग्राम में यहाँ समझ सकते हैं, क्योंकि आप इसका डायग्राम याद रखेंगे। इसमें अंदर ही अंदर की तरफ जो स्ट्रक्चर है वो आर्कियोसाइट है, जो कि किसी भी प्रकार की सेल्स का निर्माण कर सकती है। चूँकि आर्कियोसाइट ही आगे जाकर जीव का निर्माण करती है। यहाँ पर इसमें दो मेम्ब्रेन पाई जा रही है, अंदर की तरफ इनर मेम्ब्रेन और बाहर की तरफ आउटर मेम्ब्रेन। यहाँ पर जो स्पाइक्यूल्स पाई जा रही है वो आप ध्यान रखेंगे, यहाँ और सिर्फ और सिर्फ मोनोएक्सोन स्पाइक्यूल्स आपको देखने को मिलती है। तो जब आप एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में समझते हैं तो आप जानते ही हैं, सिर्फ इसमें दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, सिंगल ऑर्गेनिज्म की सेल दूसरे जीव का निर्माण कर सकती है। लेकिन दूसरा जो पार्ट है रिप्रोडक्शन का टाइप है वो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसमें दो अलग-अलग प्रकार की सेल आपस में मिलकर वो गैमीट का निर्माण करती है, सॉरी जाइगोट का निर्माण करती है। जो गैमीट होते हैं आपस में फ्यूज होकर जाइगोट का निर्माण करते हैं। सो Sponges आर मोनोसियस, इनमें जो स्पंजेज होते हैं यानी जितने जो भी स्पंजेज हैं वो मोनोसियस होते हैं। मोनोसियस का मतलब यह हो गया कि एक ही बॉडी पर डिपेंड होना, जिसको हम हर्माफ्रोडाइट भी कहते हैं।
हर्मा हर्माफ्रोडाइट भी कह देते हैं, यानी एक ही ऑर्गेनिज्म के ऊपर मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन पाए जाते हैं। प्रोटोगाइनस कंडीशन इनमें पाई जाती है। प्रोटोगाइनस गाइनी का मतलब हो गया फीमेल के लिए यूज़ किया जाता है गाइनी वर्ड, तो female gamete mature before male gamete, female gamete पहले मैच्योर होता है मेल गैमीट की तुलना में। सो, इनमें इस कंडीशन के कारण प्रोटोगाइनस कंडीशन की वजह से इसमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, पर निषेचन होता है एंड इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है और शरीर में आंतरिक निषेचन की प्रक्रिया होती है। डेवलपमेंट यानी परिवर्धन इनमें अप्रत्यक्ष इनडायरेक्ट होता है। लार्वल स्टेज पाई जाती है जो कि फ्री स्विमिंग लार्वा यहाँ पर पाया जाता है और फ्री स्विमिंग लार्वा इनको इनकी जो जनरेशन होती है उसको फैलाने में मदद करती है, यानी क्योंकि एडल्ट जो होता है वो तो एक ही जगह पर स्थिर अवस्था में पाया जाता है, लेकिन अगर लार्वा अगर फ्री है तो वह समुद्र में दूर जगह पर भी जाकर अपने सेट हो सकता है, दूसरे सबस्ट्रेटम के साथ में जाकर जुड़ सकता है। इसमें जो लार्वा पाए जाते हैं उसमें है एम्फीब्लास्टुला, पेरेनकाइमुला एंड रेगोन लार्वा इनमें पाई जाती है। एम्फीब्लास्टुला एंड पेरेनकाइमुला मुख्य रूप से पाए जाते हैं, जो आप ध्यान रखेंगे। अब हम बात करते हैं इसके क्लासिफिकेशन की, यानी इसके वर्गीकरण की। Classification of phylum Porifera. Poriferans are classify into four classes on the basis of their skeleton. Skeleton के आधार पर, वो स्केलेटन किससे मिलकर बना हुआ होता है उसके आधार पर पोरीफेरा को हम चार क्लास में डिवाइड करते हैं। क्लास फर्स्ट कैलकेरिया, जिसको हम कैल्सी स्पंज भी कहते हैं। कैल्सिस का मतलब होता है लाइम यानी चूना, चूँकि इनमें कैल्शियम कार्बोनेट का स्केलेटन पाया जाता है। क्लास सेकंड हेक्सेक्टिनेलिडा, जिसको हम हाइलो स्पंजी भी कहते हैं। हाइलोस का मतलब हो गया ग्लास के समान होने के कारण, चमकीले होने के कारण ये नाम दिया गया है। Class third Demospongiae and class four Homoscleromorpha. ये फोर्थ जो क्लास है ये न्यूली दी गई क्लासेस हैं। मोस्टली आपको थ्री क्लास में देखने को मिलेगी, लेकिन ये न्यूली ऐड की हुई क्लास है जिसको आप ध्यान में रखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कैल क्लास फर्स्ट कैलकेरिया, जिसको हम कैल्सी स्पंज भी कह रहे हैं। कैल्शियम का हो गया मतलब lime. Skeleton consist mainly of calcareous spicules made of calcium carbonate. चूँकि हमने ये जाना कि कैल जो पोरीफेरा होता है, पोरीफेरेंस जो होते हैं उनके क्लासिफिकेशन स्केलेटन के आधार पर होता है, तो यहाँ पर जो स्केलेटन है वो कैलकेरियस स्पाइक्यूल्स का बना हुआ होता है, यानी कैल्शियम कार्बोनेट की इसमें स्पाइक्यूल्स पाई जाती है। बॉडी इनकी सिलेंड्रिकल होती है जो कि इसमें रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। Exclusively found in marine water, ये समुद्री पानी में पूरी तरह से जितने भी एनिमल्स हैं वो समुद्री पानी में पाए जाते हैं। ये ट्राई रेडिएट स्पाइक्यूल्स रखते हैं। क्वाड्रिरेट्स कुछ में, अधिकांश में तो ट्राई रेडिएट्स पाए जाते हैं।
कुछ में क्वाड्री रेडिएट्स और कुछ में मोनोएक्सोन स्पाइक्यूल्स की देखने को मिलती है। कैनाल सिस्टम एस्कोन, साइकोन और ल्यूकोन टाइप का पाया जाता है। एग्जाम्पल जो आपको ध्यान में रखने हैं, सबसे इम्पोर्टेंट ल्यूकोसोलेनिया, ये डायग्राम में जो दिखाए गए हैं ये ल्यूकोसोलेनिया है, जिसमें प्रोटोएंड्रस कंडीशन पाई जाती है। एकमात्र यही स्पंज है जिसमें प्रोटोएंड्रस कंडीशन पाई जाती है, यानी इनमें मेल गैमीट पहले जनरेट होता है फीमेल की तुलना में। दूसरा जो एग्जाम्पल है स्काइफा या साइकोन, जिसको अर्न स्पंज कह, स्पंज कहते हैं। ये अर्न स्पंज दिखाया गया है। अर्न का मतलब हो गया ताज, क्योंकि इसका स्ट्रक्चर ऊपर की तरफ देखेंगे तो ताज के समान यहाँ दिखाई देता है। क्लेथ्रिना, ल्यूसिला, ग्रेंसिया एंड ल्यूकान, ये कुछ एग्जाम्पल और हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट क्लास के बारे में बात करते हैं, हेक्सेक्टिनेलिडा, जिसको हम हाइलो स्पंज भी कहते हैं। कॉमनली कार्ड ग्लास स्पंज, इनको सामान्य रूप से ग्लास स्पंज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? बिकॉज ये कलरलेस होते हैं, ब्राइट होते हैं, चमकीले होते हैं एंड ट्रांसपेरेंट होते हैं, इसलिए इनको ग्लास स्पंज कहते हैं। ग्लास चूँकि बिल्कुल वाइट कलर का या चमकीला होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, तो इनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो भी ग्लास के समान दिखाई पड़ती है, तो इसको ग्लास स्पंज कह देते हैं। Skeleton is made up of mainly six rays siliceous spicules, यानी यहाँ पर सिलिका की बनी हुई स्पाइक्यूल्स पाई जा रही है, जो कि सिक्स रेज, इनमें सिक्स रेज पाई जाती हैं। They all are found in marine habitat, यानी ये सभी मैराइन में पाई जाती है। कैनाल सिस्टम साइकोन और ल्यूकोन प्रकार का होता है, अलग-अलग आकार के पाए जाते हैं, कप शेप, सिलेंड्रिकल शेप या वेज शेप के पाए जाते हैं। रेडियल सिमेट्री इनमें देखने को मिलती है। एग्जाम्पल जो आपको ध्यान में रखना है, यूप्लेक्टेला, जिसको हम वीनस फ्लावर बास्केट कह देते हैं, यानी ये इसमें गुलदस्ता रखने जैसी आकृति के कारण इसको ये नाम दिया गया है। This is given as a bridal gift in Japan because male and female shrimp are live till death. इसको जापान में नवविवाहित जो युगल होते हैं उनको गिफ्ट के रूप में दिया जाता है, क्योंकि इस यूप्लेक्टेला के अंदर जो यहाँ पर ये यूप्लेक्टेला है, इस यूप्लेक्टेला के अंदर की तरफ मेल और फीमेल श्रिम्प मृत्यु पर्यंत तक इसी में रहते हैं, इसलिए इसको जापान में गिफ्ट के रूप में दिया जाता है कि इस उम्मीद से कि जैसे दो मेल और फीमेल जो श्रिम्प हैं वो जीवन भर अपने मरते दम तक इसमें साथ साथ रहते हैं, आप भी जीवन में हमेशा साथ ऐसे ही बने रहिए, इसलिए दिया जाता है। श्रिम्प एक एक्चुअली आर्थ्रोपोडा होता है। दूसरा जो इसका एग्जाम्पल है हाइलोनीमा, जिसको हम ग्लास रोप स्पंज कहते हैं।
ग्लास के समान जो कांच कांच जिसको हम कहते हैं, कांच के समान इसमें जो रस्सी नुमा में दिखाई देता है, ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है ये रस्सी के समान और ग्लास के समान दिखाई देता है, इसलिए इसको ग्लास रोप स्पंज कहते हैं। फेरोनीमा जिसको हम बाउल स्पंज कहते हैं, ये फेरोनीमा है, बाउल स्पंज इसको कह रहे हैं क्योंकि ये प्याली के समान दिखाई देते हैं इस तरह से। नेक्स्ट है मोनोराफिस, ये कुछ एग्जाम्पल है जो आपको ध्यान में रखने हैं। थर्ड क्लास है डेमोस्पंजी, जिनको हम फ्रेम स्पंज कह देते हैं। मोस्ट ऑफ हैव स्केलेटन, इन सभी में अधिकांश जो हैं उनमें स्केलेटन पाया जाता है, यानी कुछ ऐसे भी होंगे जिनमें स्केलेटन नहीं पाया जाता है। अधिक जिनमें प्रेजेंट होगा उनमें कंसिस्ट ऑफ स्पॉन्जिन फाइबर, उनमें स्पॉन्जिन फाइबर का बना हुआ हो सकता है, एंड स्पाइक्यूल्स, और स्पाइक्यूल्स का बना हुआ हो सकता है। स्पॉन्जिन फाइबर्स जो कि सल्फर कंटेनिंग प्रोटीन फाइबर्स का बना होगा, स्पाइक्यूल्स जो होगा अगर वो सिलिसियस होगा, यहाँ कैलकेरियस नहीं होगा, सिलिसियस स्पाइक्यूल्स पाई जाएंगी, यानी सिलिका की बनी हुई स्पाइक्यूल्स पाई जाएगी। अब कुछ में ऑर्गेनिज्म में ऐसा होगा कि सिर्फ सिलिसियस स्पाइक्यूल्स पाई जाएंगी, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होंगे डेमोस्पंजी के जिनमें सिर्फ स्पॉन्जिन फाइबर्स पाए जाएंगे, और कुछ ऐसे भी होंगे जिसमें स्पॉन्जिन फाइबर्स भी पाए जाएंगे और सिलिसियस स्पाइक्यूल्स भी पाए जाएंगे। यानी some skeleton is made of of both spongin fibre and siliceous spicules. In some demosponge skeleton is absent, कुछ में एब्सेंट भी होता है स्केलेटन। मेजोरिटी आर मेराइन, अधिकांश इनमें मेराइन हैबिटेट में पाए जाते हैं, but few species are found in fresh water, और कुछ स्पीसीज इनकी स्वच्छ जल में पाई जाती हैं। क्योंकि जब हम पोरीफेरा के बेसिक करेक्टर जब हम पढ़ रहे थे इसी में, तो हमने जाना था कि इनके अधिकांश सदस्य मैराइन हैबिटेट में पाए जाते हैं और कुछ सदस्य जो फ्रेश वाटर में पाए जा रहे हैं वो इसी क्लास डेमोस्पंजी में पाए जा रहे हैं, जो फ्रेश वाटर में जो पाए जा रहे हैं। मोस्टली इनके एनिमल्स एसिमेट्रिकल होते हैं। इफ़ स्पाइक्यूल्स आर प्रेजेंट, अगर स्पाइक्यूल्स इनमें पाई जाती है तो वो मोनोएक्सोन और टेट्राएक्सोन टाइप की होती है। कैनाल सिस्टम इनमें ल्यूकोन और रेगोन प्रकार का पाया जाता है, साइकोन टाइप का कैनाल सिस्टम इनमें नहीं पाया जाता है। एग्जाम्पल इसमें चूँकि सबसे ज़्यादा जो स्पीसीज पाई जाती है वो डेमोस्पंजी में ही आपको देखने को मिलती है। इसके एग्जाम्पल में सबसे पहले you Spongia, you Spongia जिसको हम बाथ स्पंज कहते हैं, ये you Spongia है। बहुत सारे आपको you Spongia देखने को मिलते हैं। ये समुद्र से कलेक्ट किए हुए you Spongia है, जिसको पहले के टाइम में बाथ यानी नहाते समय इसको काम में स्क्रबिंग करने में यूज़ किया जाता था, लेकिन वर्तमान में सिंथेटिक फाइबर्स को काम में लिया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है स्पॉन्जिला, जिसको फ्रेश वाटर स्पंज कह देते हैं, जो कि आपको ध्यान में रखना है क्योंकि आपको क्वेश्चन फ्रेश वाटर स्पंज का नाम ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत सारे जितने भी एग्जाम्पल पढ़ रहे थे आप वो मैराइन स्पंज के बारे में पढ़ रहे थे, ये फ्रेश वाटर स्पंज है स्पॉन्जिला। सिम्बायोसिस इन जूक्लोरा, ये जू क्लोरेला के साथ में सिम्बायोसिस शो करता है, सहजीविता शो करता है। ये आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये स्पॉन्जिला है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है इफाइडेंसिया, ये भी फ्रेश वाटर स्पंज है। नेक्स्ट है क्लायोना, जिसको हम बोरिंग स्पंज कहते हैं, जो क्या करता है, बोर करता है यानी छिद्र कर देता है, create holes on shell of mollusc. ये मोलस्क के जो शेल होता है, कवच होता है, उसके ऊपर छिद्र कर देता है, स्पेशली ऑयस्टर, मोस्टली जो ऑयस्टर होते हैं उनके ऊपर। सेकेंड डायग्राम में ये क्लायोना जो दिखाया गया है, ये क्लायोना नहीं है, ये एक मोलस्क का शेल है जिसके ऊपर आप छोटे-छोटे पोर्स दिखाई दे रहे हैं, छिद्र दिखाई दे रहे हैं। ये जो छिद्र हैं वो क्लायोना के द्वारा किए गए हैं, जो कि मोलस्क के एनिमल्स को नुकसान पहुंचाता है। ओएस्टर को, ओएस्टर का मतलब यहाँ पर जो स्पेशली मोलस्का का नाम लिया गया है, ओएस्टर जो कि मोती के पालन में यूज़ किया जाता है, जिसको पर्ल कल्चर में यूज़ किया जाता है। तो ये एक तरह से ये नुकसान पहुंचाने वाला होता है, पर्ल को, मोती के उद्योग को नुकसान पहुंचाता है क्लायोना, जो कि आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है चेलिना, जिनको फिंगर स्पंज कहते हैं। चेलिना जो कि दिखने में फिंगर के समान दिखाई देता है, इसलिए इसको ये नाम दिया गया है। हिप्पो स्पॉन्जिया, इसको कहते हैं हनीकॉम्ब बाथ स्पंज। ये बाथ में भी काम में लिया जाता है इसको, क्योंकि ये इसके दिखने में हनीकॉम्ब जैसा दिखाई देता है, इसलिए इसको हिप्पो स्पॉन्जिया यानी हनीकॉम्ब बाथ स्पंज नाम दिया गया है। फाइलोस्पॉन्जिया, फाइलोस्पॉन्जिया ये इसको कहते हैं लीफ स्पंज, ये पत्ती के समान हमें दिखाई दे रहा है। पेटेरियोन जो कि कप शेप स्पंज कहलाता है, ये पेटेरियोन है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं हेलिकॉन्ड्रिया, जिसको हम bread crumb sponge, reed sponge कहते हैं, ये है हेलिकॉन्ड्रिया। कॉन्ड्रासीना, स्केलेटन इसमें नहीं पाया जाता है, कॉन्ड्रासीना का नाम आप ध्यान रखेंगे। हेलिक्लोना, इनको कहते हैं mermaids gloves. Spongia officinalis, Spongia सामान्य रूप से बाथ स्पंजेस कहते हैं, लेकिन ऑफिसिनलिस इसकी स्पीसीज है, स्पोंजिया जीनस है और ऑफिसिनलिस इसकी स्पीसीज होगी, जिसको हम टर्किश बाथ स्पंज कहते हैं, जो आपको कई बार पूछा जाता है, तो आप इसका नाम ध्यान रखेंगे, Turkish bath sponge Spongia officinalis को कहते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट जो क्लास है वो है होमोस्क्लेरोमोर्फा। होमोस्क्लेरोमोर्फा के अधिकांश जो एनिमल्स होते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट दिखाई पड़ते हैं। ये small group of marine sponge का ग्रुप होता है, जो कि इनमें बहुत ही कम सदस्य हैं और ये मैराइन होते हैं। Encrusting with a smooth surface, इसको हम टच करके देखें तो इसकी जो सरफेस होती है वो स्मूथ होती है। ऑफ्टन स्मॉल एंड डेलिकेट्स, छोटी होती है और बहुत ही डेलिकेट यानी इजीली ब्रेकेबल होती है।
Small siliceous spicules present, इनमें सिलिसियस स्पाइक्यूल्स पाई जाती है लेकिन छोटी पाई जाती है, बहुत ही छोटी पाई जाती है। But lacking a well organise skeleton, इसमें लेकिन पूरी तरह से जो व्यवस्थित स्केलेटन है वो नहीं पाया जाता है, क्योंकि अगर इसमें स्पाइक्यूल्स भी पाई जा रही है वो भी बहुत ही छोटी छोटी पाई जा रही है। एग्जाम्पल ओस्केरेला, जिसको हम स्लाइम स्पंज कहते हैं, स्लाइम मतलब लसलसा जो होता है, इसमें स्केलेटन नहीं पाया जाता है। ओस्केरेला का नाम ध्यान रखेंगे। ऐसा कौन सा स्पंज है जिसमें स्केलेटन नहीं पाया जाता है, तो वो एग्जाम्पल है ओस्केरेला। नेक्स्ट एग्जाम्पल है प्लेकोर्टिस, नेक्स्ट है प्लेकिना। ये कुछ एग्जाम्पल है। ओस्केरेला को आप डायग्राम में से देख सकते हैं, बहुत ही स्मूथ होता है ये, स्केलेटन नहीं पाया जाता है इसमें। ये बात हुई पोरीफेरेंस के क्लासिफिकेशन की। अब ये एक फ्लो चार्ट में और क्लासिफिकेशन दिया गया है। अगर आप वो अप टू ऑर्डर तक जाना चाहते हैं, यानी आप गण तक जाना चाहते हैं, तो आप इनको, इस फ्लो चार्ट को भी आप नोट डाउन कर सकते हैं अपनी नोटबुक में, और आप वीडियो को पॉज करके आप ये फ्लो चार्ट बना सकते हैं। उम्मीद है आपको पोरीफेरेंस के जनरल कैरेक्टर्स और क्लासिफिकेशन का पार्ट समझ में आया होगा। Thank you.